सीधा रुख कर लेते हैं BJP की Press Conference का।
पाप सरकार है, उसका आबकारी घोटाला सामने रखते आए हैं। इससे पहले स्वास्थ्य मंत्री दिल्ली सरकार के सत्येंद्र जैन, जिनको कट्टर ईमानदार का सर्टिफिकेट दिया था arvind kejriwal जी ने, वो तीन महीने से जेल में है, मंत्री पद से हटाए नहीं गए। तो स्वास्थ्य, आबकारी और जब बार-बार कठिन प्रश्न इस मंच से bharatiya janata party पूछती है और दिल्ली की प्रदेश इकाई आदेश गुप्ता जी के नेतृत्व में पूछती है, तो हमने देखा वो कहते थे पूरे विश्व के ऐसे बढ़िया शिक्षा मंत्री हैं manish sisodia, न्यूयॉर्क टाइम्स में उनका नाम आता है, इसलिए उनको राजनीतिक द्वेष से प्रताड़ित किया जा रहा है। हमने भी कहा कि जब बात तथ्यों की हो रही है और इनका घोटाला उजागर करना हमारा दायित्व है, तो बात शिक्षा की ही हो जाए। और इस विश्वास और इस उम्मीद से आज ये बड़ा खुलासा arvind kejriwal की पाप सरकार का एक और भ्रष्टाचार उजागर करके कुछ सवाल हम लोग पूछेंगे। बहुत भारी मन से एक बात कहेंगे, एक रुपए का घोटाला भी हो तो वो भ्रष्टाचार स्वीकार नहीं किया जा सकता। और स्वास्थ्य और आबकारी नीति के बाद जब आप नहीं एक पाप सरकार हमारे दिल्ली के बच्चों के भविष्य के साथ खेलने लगे, तो ये अपने आप में एक प्रमाण है कि किस तरह से आम आदमी पार्टी की सरकार में नैतिकता का दम घुट रहा है, गला घोट दिया गया है। ये जो घोटाला आपके समक्ष रख रहे हैं, इसमें यह बताना बड़ा जरूरी है 25 जुलाई 2019 को एक कंप्लेंट सीवीसी को आती है और इस कंप्लेंट में ऐसे तथ्य आते हैं कि कोई भी व्यक्ति चिंतित भी होगा और सोचने के लिए मजबूर हो जाएगा कि हमारे दिल्ली के बच्चों के भविष्य के साथ ये पापी arvind kejriwal का शिक्षा मॉडल क्या है। तो मैं आपको बता दूँ, आम आदमी पार्टी का मैनिफेस्टो अगर आप देखें तो उन्होंने वादा किया था कि 500 नए स्कूल दिल्ली में बनवाएँगे। ये 500 नए स्कूल तो नहीं आए, लेकिन एक बहुत ही सुनियोजित तरीके से पहले एक रिपोर्ट मंगवाते हैं अपने पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट से। इस पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट की रिपोर्ट जो कि arvind kejriwal के ही इशारे पे दी गई, कहा जाता है कि हम जो स्कूल है वहाँ पे अतिरिक्त कमरे बनवाएँगे। अच्छा, अतिरिक्त कमरे बनवाएँगे, नए स्कूल नहीं खुलवाएँगे। ये अतिरिक्त कमरे बताते हैं 2400 कमरों की करीब क्लासरूम जिनको बनाना था, जरूरत थी, लेकिन इसको बढ़ा के 7180 करा गया। इस पे कंप्लेंट में यह भी आया कि जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है वो टेंडर देने के बाद भी जो प्रावधान है सीपीडब्ल्यूडी मैनुअल में उसकी अनदेखी करके लागत को बढ़ाते हुए, जिससे कि मुनाफाखोरी कर सकें, अपने चिन्हित ठेकेदारों को ठेका दे सकें, ये करते हुए कंस्ट्रक्शन कॉस्ट को करीब करीब 50 से 90% तक बढ़ाया गया। यह चिंता का विषय इसलिए है क्योंकि सीवीसी ने एक रिपोर्ट जिसमें यह स्पष्ट था कि घोटाला हुआ है, बड़ा घोटाला हुआ है, भेजी दिल्ली सरकार के जो विजिलेंस के सेक्रेटरी हैं उन्हें, और ढाई साल पहले, ढाई साल पहले करीब फरवरी 2020 में। तो पहला सवाल arvind kejriwal जी ये है, अगर आप ढोंग पाखंड और जो नौटंकी आप कर रहे हैं उसमें इतने व्यस्त नहीं थे, तो ये रिपोर्ट जो भेजी गई ढाई साल पहले आपको हमारे बच्चों की शिक्षा और क्लासरूम को लेकर जो घोटाला हुआ है, आपने इसका संज्ञान लिया? और संज्ञान लिया तो ढाई साल में क्या कार्रवाई करी? ये पहला प्रश्न है हमारा। और इस बार नाटक करने से काम नहीं चलेगा, क्योंकि तथ्य बहुत मजबूत हैं। सीवीसी की जो विवेचना करी उसने और जो तथ्य सामने आए, मैं आपके समक्ष रख के कुछ और सवाल पूछूँगा। सबसे पहले जो टेंडर की वैल्यू थी उसको बढ़ाते हुए जहाँ 90% तक कई जगह बढ़ा दिया गया, और ये धांधलेबाजी की ऐसी गई कि स्पेसिफिकेशंस में जनरल बातें लिखते हुए कहा गया कि इस वजह से हम कॉस्ट बढ़ा रहे हैं। अनुमान है, क्योंकि arvind kejriwal जी जब बताओ कि ये घोटाला हुआ है तो कहते हैं कि आप पहले ही विवेचना के ये बताइए घोटाला कितना बड़ा है। 100-200 करोड़ रुपए तो अगर मैं निकल जाऊँ तो मैं इसको घोटाला मानता ही नहीं हूँ। वो विवेचना का इंतजार नहीं करते हैं। लेकिन इस रिपोर्ट के तहत 326 करोड़ रुपए कॉस्ट एस्केलेशन हुआ, 326 करोड़ रुपए। ये जो टेंडर का अमाउंट है उससे करीब 53% ज्यादा था। अब आप सब जानते हैं कि टेंडर जब आता है और अगर आप उसको बदलना चाहते हैं और सार्वजनिक रूप से हर ठेकेदार, हर व्यक्ति सरकार द्वारा जो टेंडर पेश किया गया है उसमें सम्मिलित हो सके, तो अगर आप कोई बदलाव लाएँगे तो वो भी पब्लिक डोमेन में आएगा।
और इस खबर पर ज्यादा बातचीत के लिए मेरे सहयोगी नमित त्यागी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। नमित, जिस तरीके से केजरीवाल सरकार आज विश्वास मत लाएगी, लेकिन वहीं सीएम केजरीवाल का पर अब बीजेपी जो है वो लगातार तंज कस रही है। सबसे बड़ी बात जो है वो ये कि अब शराब की लड़ाई जो है वो शिक्षा पर आ गई है। अब शिक्षा में भी दिल्ली में घोटाला हुआ है, ये बड़ा आरोप बीजेपी की तरफ से लग रहा है।
देखिए बिल्कुल निदा, जिस बात का जिक्र Gaurav Bhatia कर रहे थे, दरअसल ये शुक्रवार की बात है। शुक्रवार को जो दिल्ली के नए एलजी हैं विनय कुमार सक्सेना, उन्होंने दिल्ली के मुख्य सचिव से जो दिल्ली के अंदर नए जो क्लासरूम का निर्माण हो रहा है उस पूरे मामले पर एक रिपोर्ट मांगी है। उसी का जिक्र Gaurav Bhatia कर रहे थे। हालांकि अभी ये साबित नहीं हुआ है कि क्या नए क्लासरूम बनाने में घोटाला हुआ है या नहीं हुआ है। केवल चीफ सेक्रेटरी से एलजी ने रिपोर्ट तलब की है, रिपोर्ट मांगी है। हालांकि इस मुद्दे पर आज जब ग्यारह बजे सेशन शुरू होगा, क्योंकि आज सेशन का आखिरी दिन है, दो दिन का सत्र है, तो आज BJP के जो विधायक हैं वो शराब नीति के साथ साथ शिक्षा में जो घोटाले की बात सामने आ रही है उस पर सरकार को घेरने की कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे बड़ा जो मुद्दा रहने वाला है वो आज 11 बजे खुद दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal आम आदमी पार्टी को जो है विश्वास मत जो है वो पेश करेंगे। यानी कि ये दिखाने की कोशिश की जाएगी कि हमारे जो विधायक हैं वो एक भी विधायक टूटा नहीं है, हम सब एकजुट हैं, क्योंकि आम आदमी पार्टी के निदा दिल्ली के अंदर बासठ विधायक है। ऐसे में सभी लोगों को आज उपस्थित रहने के लिए कहा गया है। इसलिए देखिए धीरे धीरे जो आम आदमी पार्टी के विधायक हैं वो जो है विधानसभा के अंदर आते जा रहे हैं। और देखिए यहाँ पर देखिए धीरे धीरे जो विधायक हैं उनका आना शुरू हो गया है, क्योंकि 11 बजे विश्वास मत जो है वो पेश किया जाएगा। ऐसे में देखिए तमाम जो विधायकों की गाड़ी है, इधर से अपने कैमरा पर्सन से कहूंगा कि दिखाइए, यहाँ पर भी जो विधायकों की गाड़ी है वो आना, देखिए गाड़ी में दुर्गेश पाठक है वो अभी अभी पहुंचे हैं।
ठीक है,
तो ऐसे में ग्यारह बजे जो आम आदमी पार्टी का विश्वास मत है वो पेश किया जाएगा और ये जताने की कोशिश की जाएगी कि हम सब एक है, क्योंकि शुक्रवार को ही arvind kejriwal ने कहा था कि बीजेपी का ऑपरेशन लोटस भले बाकी राज्यों में चल जाए, लेकिन दिल्ली के अंदर आकर बीजेपी का ऑपरेशन लोटस ऑपरेशन कीचड़ बन गया है।
हम्म, ठीक, बिल्कुल ठीक है। चलिए देखना होगा, 11 बजे का इंतजार करना होगा, यानी अब से थोड़ी देर बाद कि आम आदमी पार्टी एक है कि नहीं है, arvind kejriwal ही साबित कर पाते हैं या नहीं कर पाते। बहुत बहुत शुक्रिया नमित फिलहाल इस तमाम जानकारी के लिए आप।